हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में बनाएंगे डिज़ाइनर बेडशीट। ये मैंने बेबी के लिए बनाई है। इसी प्रोसेस से आप बड़ी बेडशीट भी बना सकते हैं। बहुत ही आसान है इस बेडशीट को बनाना। तो आप अपने बेबी के लिए बना सकते हैं या किसी और को गिफ्ट देने के लिए भी बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरह बनेगी। डिज़ाइन बनाने के लिए कपड़े की मैंने cutting कर ली है। एक पीस बताऊंगी मैं आपको। ये है 5 इंच और यहाँ से भी 5 इंच है। 5 बाई 5 इंच के सारे पीसेस हैं। सबसे पहले ये पीस हमें सेट करने हैं। लाइट कलर के चारों पीस इस तरह से लगाने हैं। इसके बाद ये प्रिंटेड पीस लगाएंगे, तो ये पीस इस तरह से लगाएंगे। यहाँ पर आप कलर कॉम्बिनेशन देख के उस तरह से पीसेस को सेट करें। सारे पीसेस इस तरह लग गए हैं। अब इनको सिलना है। ये पीस इसके साथ सिलेंगे और ये पीस इसके साथ सिलेंगे। इसी तरह ये दूसरी लाइन और ये तीसरी लाइन सिलेंगे। इस तरह से पीसेस सिल दिए हैं। अब इन पीसेस को इस पीस के साथ सिलना है। यहाँ पर सिलाई लगा देनी है और ये इसके साथ सिल देंगे। ये पीस सिल के रेडी हो गया है। अब यहाँ पर प्रेस कर लेनी है, अच्छे से सिलाइयों को बिठा लेना है इस तरह से। इसके बाद देखिए यहाँ से हमें इस तरह से लेना है और इसका हमें मिडल पॉइंट ले लेना है। तो यहाँ पर इसका हमें मिडल पॉइंट जितना भी यहाँ पर आया है उसका मिडल पॉइंट ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने मिडल पॉइंट ले लिया है चारों तरफ से। अगर इस तरह नहीं लेना तो इस तरह से भी कपड़े को पलट के ऐसे हमारा इस तरह आ जाएगा और यहाँ से cutting कर लेनी है। ये मैंने पॉइंट लगाए हैं यहाँ पर, इनको इसी तरह हमें लाइन लगा देनी है। और ये दूसरी साइड है, यहाँ भी इसी तरह एकदम हमारा ये मिडल पॉइंट में आना चाहिए, डिज़ाइन तभी बनेगा। यहाँ पर मैंने मार्किंग कर ली है, इसी तरह हमें cutting कर लेनी है। यहाँ पर बन गए हैं ये 4 पीस, इन्हीं से हमारा डिज़ाइन बनेगा। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर पूरा डिज़ाइन हमारा चेंज होगा। अब क्या करना है, ये पीस उठाना है और इस पीस को इस तरह पलट के यहाँ पर ऐसे रख देना है और ये पीस है इसे भी इस तरह से रख देंगे। जैसे ही पीस पलटा है वैसे ही हमारा पूरा डिज़ाइन चेंज हो गया है। इन पीसेस को हमें फिर से सिलना है। ये पीस इसके साथ सिल देना है और ये पीस इसके साथ सिल देंगे। दोनों पीस सिल दिए हैं। अब इन दोनों पीसेस को इस तरह से सिल देना है। दोनों पीस सिल दिए हैं और सिलने के बाद यहाँ पर प्रेस कर लेनी है। जब भी सिलाई लगाएंगे तब हमें प्रेस करनी ही है, जिससे हमारी अच्छी फिनिशिंग आएगी। अब ये हमारा पीस बनके रेडी हो गया है। इतने मेजरमेंट में बना है ये 13 इंच और यहाँ से भी 13 इंच है। तो 12 बाई 12 का हमारा ये कुशन कवर बन जाएगा।
अगर आपको इसका पिल्लो कवर बनाना है, तकिया का कवर, तो 2 पीस इस तरह के ज्वाइन कर ले तो तकिया का कवर भी बन जाएगा। और इसको बड़ा करना है, बड़ा बनाना है आपको, तो स्टार्टिंग में हमने 5 बाई 5 इंच के ये पीसेस लिए थे। आप 6 बाई 6 इंच के ले सकते हैं, 7 बाई 7 इंच के ले सकते हैं। तो उस तरह हमारा डिज़ाइन बढ़ता जाएगा। और इसी डिज़ाइन को अगर आपको बड़ा करना है तो इस कलर में से कोई एक स्ट्रिप्स लें, उसे 2-2 इंच का बॉर्डर दे दे चारों ओर, तो बड़ा हो जाएगा। ये एक हमारा बेडशीट का ब्लॉक है, इससे हमारी बेडशीट बनेगी। तो ये पीस मैंने एक बनाया है, इसी साइज़ के 3 और पीस बनाए हैं, टोटल 4 पीस हो गए हैं। अब इन पीसेस को ज्वाइन करना है। एक पीस इस तरह से लगा है, अब दूसरा पीस लेना है, इसको इस तरह से लगाना है। ये छोटा पीस हमारा यहाँ पर आना चाहिए और इसके बाद तीसरा पीस लगाना है। तो ये भी सेंटर में दे सकते हैं, जब हम ये भी सेंटर में दे सकते हैं। यहाँ कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब ये चौथा पीस लगेगा, ये यहाँ पर ऐसे लगा देंगे। ये हमारा यहाँ पर ऐसे आना चाहिए। अब देखिए चारों पीसेस लग गए हैं। अब इनको इस तरह सिलना है। ये पीस इसके साथ सिल देंगे और ये पीस इसके साथ सिल देंगे। ये पीसेस ज्वाइन हो गए हैं। अब इन पीसेस को ज्वाइन करना है तो यहाँ पर ऐसे रखना है और सिलाई लगा देनी है। सेंटर की सिलाई लगा दी है। अब ये पूरा डिज़ाइन हमारा बनके रेडी हो गया है। यहाँ पर प्रेस कर लेनी है। तो डिज़ाइन इस तरह से बना है, जैसे ये हमारा ऐसे आएगा और इस तरह से भी इस तरह से आएगा। तो एकदम लेयर में हमारा डिज़ाइन बनेगा। एकदम कॉर्नर से कॉर्नर बैठे हैं बराबर। ये तभी बैठेंगे बराबर जब हम मार्किंग करते हैं और यहाँ पर सिलाई करते हैं, वो एक बराबर होनी चाहिए, तभी हमारे कॉर्नर से कॉर्नर बराबर आएंगे। इतने मेजरमेंट में ये हमारा बनके रेडी हुआ है 25 इंच और इस साइड से भी 25 इंच है। 25 बाई 25 इंच का ये पीस बना है। तो इसकी हमारी baby bedsheet बन जाएगी। अगर आपको जैसे सिंगल बेडशीट बनानी है, जब बड़ी बेडशीट बनानी है, तो ये मैंने एक ब्लॉक बनाया है, इसी तरह के ब्लॉक बनाने हैं और आगे आगे ज्वाइन करते जाना है, तो हमारी एक बेडशीट बन के रेडी हो जाएगी। पीस बन गया है 25 बाई 25 इंच का। अब इसकी हमें पूरी बेडशीट बनानी है। तो यहाँ पर ऐसे रखेंगे तो ये सिलाइयाँ दिखेंगी। तो इन सिलाइयों को ढकने के लिए हमें बैक में कपड़ा लगाना है। तो इस पीस को हमें इस तरह से रख लेना है। इस तरह रखने के बाद यहाँ पर कोई पुरानी बेडशीट है हमारे पास, इसी साइज़ का कपड़ा ले लेना है। तो यहाँ पर अगर आप ज़्यादा मोटा रखना चाहते हैं इसे, तो इसमें हम 3-4 पीस दे सकते हैं। तो ये पीस इसके बराबर कट किया है, इसके ऊपर ऐसे रखूँगी और इसी तरह एक और पीस ले लिया है, ये रखूँगी। तो मैंने यहाँ पे 3 पीस ले लिए हैं इसी साइज़ के, इनको बराबर करके ऐसे रख देना है। अगर आप इसमें फोम डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। यहाँ पर एक भी सलवट नहीं रहना चाहिए। इस तरह से 3 पीस मैंने लगा दिए हैं। आप और लगाना चाहते हैं यहाँ पर लगा सकते हैं। यहाँ पर आपके पास अगर पुराना टावल है वो भी लगा सकते हैं। इस तरह से पलटेंगे यहाँ पर एक बराबर करके कपड़ा आना चाहिए, बीच में सलवट नहीं आना चाहिए। इस तरह से इसको सेट कर लेना है। हो सके तो यहाँ पर प्रेस भी कर सकते हैं। इस तरह सेट हो गया है कपड़ा। अब यहाँ पर हमें पिंस लगा लेनी है, तो बीच बीच में हम पिंस लगा लेंगे जिससे कि सिलाई करते टाइम हमारा कपड़ा हिले ना। तो यहाँ पर अच्छे से पिन अप कर लेंगे कपड़े को। सारे कपड़े में पिंस लगा दी है बीच बीच में। अब लगानी है सिलाई, तो यहाँ से लेके यहाँ पूरे साइडों में सिलाई लगा देनी है, चारों साइडों में। अब देखिए इतना पीस बन के रेडी हो गया है। ये मैंने चारों ओर सिलाई लगा दी है। उसके बाद ये मैंने इस तरह से बीच बीच में इतना गैप छोड़ के पूरे में सिलाई लगा दी है। तो यहाँ पर आप जैसे 1-1 इंच का या 2-2 इंच का अपने हिसाब से गैप छोड़ के इस तरह पूरा सिलाइयाँ लगा लें इसके ऊपर। ये बैक साइड है, बैक साइड में भी हमारा इसी तरह बना है और ये पूरा इस तरह बन गया है। अब साइडों में हमें बॉर्डर देना है, तो इसमें से कोई भी कलर ले लेना है जो थोड़ा यहाँ पर अट्रैक्टिव लगे, या कोई और भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर बॉर्डर लगाने के लिए ये मैंने ये कपड़ा लिया है ब्लू कलर का। ये हमें यहाँ पर लेना है, 4 इंच की चौड़ी पट्टी लेनी है, डबल लगेगा। तो यहाँ पर इस तरह से इसके बराबर लेना है, इसके बराबर लिया है। अब इस कपड़े को उठाना है, ऐसे रखेंगे और यहाँ से सिलाई लगा देनी है। इसी तरह ये साइड है, यहाँ भी ऐसे लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पर लगा दी मैंने सिलाई, कपड़ा अटैच हो गया है। इस कपड़े को ऐसे निकालेंगे, अच्छे से इसे सेट कर लेना है और यहाँ से इस तरह कपड़े को फोल्ड करना है और इसी सिलाई के ऊपर ऐसे रखेंगे और यहाँ से सिलाई लगा देनी है। अब देखिए दोनों साइड में बॉर्डर लग गया है। अब इन दोनों साइड में लगाना है तो इस तरह से रखेंगे। पर मैंने कपड़ा इस तरह से रखा है। अब यहाँ पर हमें 1-1 इंच एक्स्ट्रा लेना है। इस साइड 1 इंच एक्स्ट्रा लिया है, इस साइड में भी 1 इंच एक्स्ट्रा लिया है। अब सिलाई लगानी है तो सिलाई लगाएंगे जब, तो इस तरह से हमें इस कपड़े को ऐसे पलट लेना है, इसके ऊपर जितना एक्स्ट्रा रखा है और सिलाई लगा देनी है। और इस साइड का भी इसी तरह पलट लेंगे। सिलाई लग गई है। अब देखिए ये कपड़ा मैंने इस तरह से फोल्ड किया है यहाँ पर। अब इसे हमें इस तरह से ऐसे करना है। तो देखिए यहाँ पर हमें फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इस साइड में भी इसी तरह से आ जाएगा हमारा। तो अच्छी फिनिशिंग के लिए इस तरह से हमें 1 इंच रख के ऐसे फोल्ड करना है। यहाँ पर देखिए इस तरह कपड़े को मैंने फोल्ड करके प्रेस कर ली है और यहाँ पर आधा इंच छोड़ के इस तरह प्रेस कर ली है। इस तरह फोल्ड हो गया है। अब यहाँ से ऐसे हमें इसे टर्न करना है। यहाँ पर सिलाई लगा दी है। देखिए इस तरह से हमारी सिलाई लगी है, एकदम फिनिशिंग के साथ ये लगी है। तो इस तरह आप कपड़े को पहले फोल्ड कर लें एक्स्ट्रा रख के और यहाँ पर सिलाई लगाएं। इसी तरह ये दूसरा कॉर्नर है, तो एकदम फिनिशिंग के साथ हमारे लगेगा। इस तरह चारों कॉर्नर हमारे एकदम फिनिशिंग से बने हैं। अब देखिए हमारी पूरी बेडशीट बनके रेडी हो गई है, एकदम फिनिशिंग के साथ बनी है। अब यहाँ पर ये सिलाइयाँ मैंने लगाई हैं। अगर आप मशीन से नहीं लगाना चाहते तो हाथ से भी लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है हाथ वाला भी। एक जैसे स्टिचिंग आएंगे तो बहुत ही सुंदर हमारा लगता है।
तो ये मैंने इस तरह से डाली है सिलाइयाँ। यहाँ पर आप इस तरह से भी इसे बना सकते हैं या कोई और डिज़ाइन भी डाल सकते हैं। तो बनने के बाद ये रेडी हुई है हमारी 27 इंच और यहाँ से भी 27 इंच है। 27 बाई 27 इंच की ये बनी है, 27 बाई 27 इंच की। तो अगर इसे आप बड़ा बनाना चाहते हैं तो इसी तरह के ये ब्लॉक्स बनाएं और आगे आगे ज्वाइन करते जाएं जितनी बड़ी आपको बनानी है। तो इस मेजरमेंट से आपको पता चल ही गया होगा कि कितना हमारे ये ब्लॉक्स लगेंगे। जितनी भी बड़ी बनानी है प्रोसेस हमारा यही रहेगा, इसी तरह पूरी बन जाएगी हमारी। ये डिज़ाइनर क्विल्ट हमारी बनके रेडी हो गई है। आप भी अपने बेबी के लिए अगर बनाना चाहते हैं तो इस तरह बनाएं, बहुत ही आसान है इसे बनाना भी। और अगर आप अपने बेबी के लिए नहीं बना रहे तो किसी को गिफ्ट भी दे सकते हैं। गिफ्ट देने के लिए बहुत ही अच्छा आइडिया है ये। ये वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह के बहुत सारे वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। अगर आप और वीडियो देखना चाहते हैं तो पूरे चैनल को चेक करके देखें। तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के नए वीडियो के साथ।